भीम संसद को संबोधित करते हुए लालू-राबड़ी पर साधा निशाना बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इन दिनों लगातार खबरों में बने हुए हैं। इसके पीछे का कारण कभी वह महिलाओं को लेकर विवादित बयान दे देते हैं तो कभी अपने ही साथियों पर सवाल उठा देते हैं। दरअसल रविवार 26 नवंबर को संविधान दिवस के मौके पर जेडीयू की ओर से पटना के वेटरनरी कॉलेज के मैदान में भीम संसद का आयोजन किया गया। इस दौरान नीतीश कुमार ने बिहार में अपनी ही सहयोगी राजद के दोनों मुख्यमंत्रियों लालू यादव और राबड़ी देवी के शासन काल पर निशाना साधा। इस दौरान उन्होंने एक बार फिर से बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिए जाने की मांग करते हुए भीम संसद के कर्ता धर्ता मंत्री अशोक चौधरी की जमकर तारीफ की। भीम संसद में बड़ी संख्या में महिलाओं की भागीदारी पर नीतीश कुमार काफी खुश दिखाई दिए। इस दौरान उन्होंने वहां मौजूद लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि 2005 में मेरी सरकार बनी, उसके पहले शाम में कोई घर से बाहर निकलता था क्या? हम जब आए तो सब कुछ ठीक किया है। अब देखिए कि देर शाम तक और रात में भी लोग बेफिक्र होकर घूमते हैं, उन्हें कोई डर नहीं है। कितना अच्छा माहौल बन गया है। अब रात में महिलाएं और लड़कियां भी घर से बाहर निकलती है। इसी का नतीजा है कि आज के भीम संसद में कितनी बड़ी संख्या में महिलाओं की भागीदारी है।